तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो TechnicalProkash यूट्यूब चैनल और मैं हूं प्रकाश दुर्लभ, आपका दोस्त। तो दोस्तों, मेरे बहुत सारे भाई हैं जो लोग मेहनत करके तो एडसेंस का अप्रूवल कर लेते हैं, पर दोस्तों उसमें अर्निंग बहुत कम होती है। तो दोस्तों ऐसा हर किसी के साथ ही होता है, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। तो दोस्तों अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो दोस्तों आप कर ले सकते हो अपने एडसेंस का अर्निंग इंक्रीज। तो दोस्तों कैसे करोगे पूरा जानकारी देने वाला हूँ आज इस वीडियो में। तो दोस्तों मैं एक कोड प्रोवाइड कर दूंगा जिसकी मदद से आप तो आपके एडसेंस का अर्निंग बढ़ा सकते हो अपने ब्लॉग वेबसाइट पर। पर दोस्तों मैं आपको एक बात कहूँगा, अगर दोस्तों आप जो एडसेंस का एड ब्लॉकिंग कंट्रोल होता है ना, वहाँ पर जाने के बाद आपके जिस एड्स में बहुत सारे कम इम्प्रेशन आ रहा है और अर्निंग भी कम आ रहा है, उस एड्स को आप ब्लॉक कर सकते हो। इससे आपकी एडसेंस की अर्निंग बढ़ जाएगी। पर दोस्तों मैं आपको एक सलाह दूंगा, आप अगर आपके वेबसाइट पे अगर पॉपअप एड्स, बैनर एड्स लगाते हो ना, तो दोस्तों इससे क्या होता है, पॉपअप एड्स एडसेंस में नहीं होता है, इससे आपको अलग से तैयार करना पड़ता है। तो दोस्तों उसका पूरा कोडिंग मेरे पास है और वो मैं मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूंगा, आप चाहे तो मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक से उस कोड को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों उस कोडिंग में क्या है पूरा जानकारी और उसको कैसे लगाते हैं अपने ब्लॉगर वेबसाइट पे मैं दिखाऊंगा आज इस वीडियो में। तो दोस्तों देखिए, अगर आप ब्लॉगिंग रिलेटेड बहुत सारे वीडियो पाना चाहते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो दोस्तों बहुत हो गया, अभी मैं जाता हूँ मेरे डेस्कटॉप स्क्रीन में और अभी आपको दिखा देता हूँ आप बैनर एड्स और पॉपअप एड्स कैसे अपने वेबसाइट पे लगा सकते हो। तो दोस्तों आप देख रहे हो TechnicalProkash यूट्यूब चैनल। इस चैनल में ब्लॉगिंग रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मैं हर रोज़ अपलोड करता रहता हूँ, ताकि जो नए ब्लॉगर मेरे चैनल को देखे उसको इसके इससे कुछ जानकारी उसको मिले। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं दिखाने जा रहा हूँ कैसे आप अपने एडसेंस का अर्निंग इंक्रीज़ कर सकते हो। तो दोस्तों ये रहा मेरा जो ब्लॉगर वेबसाइट, इसमें दोस्तों मैं काफ़ी तरह की एड्स यहाँ पे लगा चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो एक पॉपअप एड्स है और ये साइड बार में भी मेरा एक एड्स लगा हुआ है। तो दोस्तों इस सारे के सारे जो भी एड्स है ना, इसको बिना हटाए कोई इसमें कुछ पढ़ नहीं पाएगा, तो इसके लिए लोगों को इसको हटाना ही होगा और इससे क्लिक मिल जाता है मुझे और अर्निंग भी होता है। पहले मंथ मैं यहाँ से चालीस डॉलर उठाया था, यानी ब्लॉगिंग से। तो दोस्तों मेरा नया नया ब्लॉगिंग था इसलिए चालीस डॉलर उठा पाया। तो दोस्तों अब मैं आप दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा वो कोड जिसकी मदद से आप अपने एडसेंस का अर्निंग इंक्रीज कर सकते हो। उस कोड की मदद से आप अपने वेबसाइट पे पॉपअप एड्स लगा सकते हो। तो दोस्तों ये रहा वो कोड्स। मैं इस कोड को मेरा जो विजुअल स्टूडियो है वहाँ पे ओपन करके अभी आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस कोड के ठीक नीचे आपको आपका एडसेंस का कोई भी एक एड्स का एड्स को यहाँ पे लगाना होगा। तो मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। तो ये रहा वो जगह जहाँ पर आपको एड्स लगाना है। यहाँ पे देख सकते हो पुट ए एड्स, तो यहाँ पे आपको एड्स प्लेस करना है। तो दोस्तों मैं सारे के सारे कोड को कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी कर लेने के बाद आपको चले जाना है आपके ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर। डैशबोर्ड पर जाने के बाद आपको यहाँ पे थीम्स का ऑप्शन मिलता है। थीम्स का ऑप्शन में जब भी आप जाओगे उसमें यहाँ पे आपको एडिट एचटीएमएल मिल जाएगा। तो यहाँ पे कस्टमाइज है और उसके बाद एडिट एचटीएमएल। तो एडिट एचटीएमएल में क्लिक करते ही आपको यहाँ पे फाइंड कर लेना है फुटर। दोस्तों सॉरी, यहाँ पे मैंने हेड लिख लिख के फाइंड करा, फुटर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और यहाँ पे सर्च कर देना है फुटर। तो ये रहा दोस्तों यहाँ पे फुटर है। ठीक इसके ऊपर में, इसके ऊपर में आपको उस कोड को यहाँ पे लगा देना है। तो मैंने उस कोड को कॉपी किया था, तो अभी उस कोड को यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। और इस कोड के ठीक नीचे आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है प्लीज़ एड्स हेयर, यहाँ पे देख सकते हो, यानी इस जगह पे आपको एड्स लगाना है। तो अभी मैं मेरे जो एडसेंस अकाउंट है उसमें जाऊंगा। जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे ऐड है। इसमें कोई भी एक एड्स का कोड मुझे उठाना है, तो ये रहा, इसका कोड ही मैं उठाता हूँ। उठाने के बाद उस जगह पे इसको पेस्ट कर दूंगा। तो इतना ही काम बस आपको करना है। करने के बाद आपको जस्ट इस थीम्स को सेव कर देना है। सेव कर देने के बाद आप अपने जो ब्लॉगर के डैशबोर्ड है वहाँ पर जाओगे। जाने के बाद व्यू ब्लॉग करोगे। व्यू ब्लॉग करते ही आपको वो एड्स यहाँ पे शो होने लगेगा, जैसे कि मेरे यहाँ पे हुआ है। और इससे दोस्तों आपको अर्निंग ही अर्निंग होगी। तो दोस्तों अगर मेरे इस वीडियो में दिए हुए जानकारी आपको पसंद आए तो दोस्तों मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और इस वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए एक वीडियो के साथ नए एक दिन। और अगर आप ब्लॉगिंग रिलेटेड बहुत सारे जो कंटेंट और आपके SEO मार्केट टूल्स आपको चाहिए तो दोस्तों आप मेरे इस जो वेबसाइट है उस चैनल उस वेबसाइट से सारे के सारे कोड, सारे के सारे टूल्स आप फ्री में लाभ उठा सकते हो।